तो बच्चों नमस्कार। लीजिए कक्षा दसवीं के गणित में आज हम samantar shredhi के पदों की संख्या माध्य ज्ञात करना अभी तक सीखे हैं और आज आपको समांतर श्रेणियों का yogfal के प्रश्नों को हल करना सिखाऊंगा। तो बच्चों आप मेरे चैनल से हमेशा जुड़े रहिए और इसके लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा ताकि आपको हर वीडियो पहले मिले। तो बच्चों यहाँ पर आपको दो सूत्र की आवश्यकता है, जहाँ पर उपयुक्त होगा इन दोनों में से किसी एक को samantar shredhi का योग के लिए प्रयोग करोगे। पहला है सूत्र S N equal to N upon two, two A plus N minus one D. यहाँ पर एन वही है पदों की संख्या, ए प्रथम पद, एन पदों की संख्या, डी सर्वांतर। सब जो प्रतीक हैं उनका अर्थ भी वही है। एल आप जानते हैं अंतिम पद को हम लेते हैं, तो ये दूसरा सूत्र है एस एन बराबर एन बटे दो into A plus L. L यहाँ पर जब प्रथम पद और अंतिम पद दिया हो तो आप इस सूत्र की सहायता से आसानी से मान रख करके yogfal ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए अब हम प्रश्न के सहायता से हल करना आपको सिखाऊंगा। पहला प्रश्न है यहाँ पर सिंपल सा, नौ, बारह, पंद्रह, इस तरह से बहुत सारे पद, चाहे जितने भी पद का, ये गणित का फार्मूला जो यहाँ पर योग ज्ञात करने का है, ये मैजिक फार्मूला है। आप बहुत सारे पदों तक इसको आसानी से लागू कर सकते हो, चाहे पदों की संख्या को यहाँ पर केवल सोलह पद लिखा गया है, आप हजार पद तक का इस तरह से अंकों को भी आपको इधर का नहीं चाहिए, आप उनका जोड़ बता दोगे यानी योग बता दोगे। तो मैं समझता हूँ इसको आप अच्छे तरह से दोनों सूत्रों को रट लीजिए। अब बच्चों यहाँ पर हम चुनेंगे, हल करके लिखिए जिस तरह से आप हल करते हैं बढ़िया ढंग से, अक्षर भी आप साफ लिखेंगे ताकि परीक्षा में आपका नंबर कम ना हो। यहाँ ए बराबर प्रथम जो अंक है वही ये है नौ, डी बराबर यहाँ प्रथम पद ए, सर्वांतर डी, सर्वांतर डी बराबर बच्चों हम उसी तरह से निकालेंगे यहाँ भी द्वितीय पद ऋण प्रथम पद यानी बारह ऋण नौ यानी आएगा आपका प्लस। ये जरूरी नहीं है, कभी कभार जब द्वितीय पद का मान छोटा हो तो ऋणात्मक भी आता है। अब एन बराबर कितने पद तक आपको yogfal ज्ञात करना है, एन बराबर सोलह। अब बच्चों यहाँ पर हम सूत्र को लिखेंगे, सूत्र एस एन इक्वल टू, यहाँ पर अंतिम पद तो नहीं दिया है, सोलह पदों तक बता रहा है, यानी आपको अंतिम पद नहीं मालूम तो ये दूसरा सूत्र यहाँ पर काम नहीं आएगा। ये आपको मालूम है, डी मालूम है। देखिए यहाँ पर इस सूत्र को हम लगाएंगे, S N equal to N upon two, उसके बाद two A plus N minus one D. अब बच्चों यहाँ पर एन सोलह रख दीजिए, एन इक्वल टू सोलह, एन बराबर सोलह है बटे दो,
In conversation because
और सूत्र का दो है, दो रखिए।
and I can
ए का मान देखिए यहाँ पर नौ है, दो गुणित नौ, एन बराबर फिर आपको यहाँ रखना है सोलह, जो यहाँ पर रखे हो उसी मान को आपको रखना है सोलह ऋण एक, डी का मान प्लस थ्री। ये आप जिस तरह से सूत्र था उसी तरह से आप इसमें रख दिए। अब गुणा भाग करोगे आप जो भी जहाँ आवश्यकता हो, इसको आप पहले से काट दीजिए। चलिए दो अट्ठे तो ये हो जाएगा आठ,
one minute I am trying. Okay.
नौ दूने अठारह प्लस सोलह में एक गया पंद्रह, और उसके साथ तीन गुणा में है। अब बच्चों यहाँ पंद्रह तिया पैंतालीस, इसका भी गुणा कर देना, आठ ये बाहर में है, ये भी गुणा है, बाद में गुणा होगा, इनको हम पहले हल कर लें। अट्ठारह धन पैंतालीस। यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा, पंद्रह गुणित तीन करके पैंतालीस और अट्ठारह का अट्ठारह। अब इन दोनों को जोड़ देंगे, अट्ठारह और पैंतालीस का योग आपका तिरसठ होगा, आठ पाँच तेरह का तीन और चार और एक पाँच और एक छः, यानी आठ गुणित तिरसठ। तो बच्चों आप यहाँ पर देखोगे कि ए एस एन है, यहाँ पर तिरसठ अट्ठे आपका आएगा, गुणा करोगे तो पाँच सौ चार। तो बच्चों यहाँ हम ये देखते हैं कि इस तरह से ये श्रेणी जब जाएगा, जैसे यहाँ पर नौ है, फिर बारह आया, फिर पंद्रह आया, पंद्रह तीन अट्ठारह आएगा, फिर इस तरह से सोलह पदों का उन सभी अंकों को प्राप्त करके आप जोड़ोगे तो उनका योग होगा पाँच सौ चार। अब इसको चाहो तो सोलह न करके एक हज़ार पद कर सकते हो, एक लाख पद कर सकते हो। तो आप समझ सकते हैं इस तरह से इस सूत्र की महत्ता को कि आप बिना शब्दों को यानी अंकों को बिना जाने आप उनका योग बता सकते हो, कौन सा पद है बता सकते हो। तो इन सूत्रों की सहायता से आप हल करना आपको आना चाहिए, सूत्र याद रहना चाहिए। मैं अक्सर देखता हूँ कि बच्चे सूत्र को ही नहीं रटते हैं, तो इस तरह से अच्छा नहीं है। आप जब भी जिस भी प्रश्नावली या जिस भी टॉपिक पर पढ़ाई होते जाता है, आपके सर लोग जो भी बताते हैं उसको आप फार्मूला जितने भी बताते हैं उसको रट लीजिए यदि आगे आपको पढ़ना है तो। अब दूसरा श्रेणी हम देखते हैं, इस तरह से बार बाईस पदों तक योग योग ज्ञात करना है। बच्चों ये इसी तरह से बनेगा। चलिए हल करके यहाँ पर लिख दीजिए। यहाँ ए बराबर सबसे पहले सूत्र में ए की आवश्यकता है, जो प्रथम स्थान पर जो अंक है आठ, डी बराबर तीन ऋण आठ, क्योंकि द्वितीय पद ऋण प्रथम पद, चाहे इसमें करोगे तो भी तृतीय पद ऋण द्वितीय पद, चाहे जहाँ पर भी आप निकालोगे, क्योंकि सर्वांतर जो रहता है वो उतना ही आएगा। तो हम यहाँ पर करते हैं तीन ऋण आठ, और यहाँ पर आप देखेंगे कि डी बराबर ऋण का पाँच आया।
एन बराबर बाईस, एन बराबर बाईस। अब बच्चों हम यहाँ पर सूत्र पर मान रखेंगे इसको। तो चलिए ये आपका सूत्र है, लिख दिया। तो एन बराबर यहाँ पर है बाईस, तो हम यहाँ पर बाईस रख देते हैं, बटे दो, सूत्र में दो है तो दो रख दीजिए। ए का मान है आठ, आठ रख दीजिए। यहाँ पर देखिए ये बराबर आठ है, एन बराबर बाईस है, डी का मान ऋण पाँच है। अब यहाँ पर प्लस का प्लस, एन का मान यहाँ पर जो रखे हो बाईस माइनस वन, डी का मान ऋण पाँच, ये बड़ा कोष्टक। अब बच्चों यहाँ पर इसको चाहो तो आप काट दीजिए, दो ग्यारह ग्यारह आ जाएगा, दो अब अंदर का गुणा करते जाइए जहाँ पर आप हल कर सकते हैं, दो अट्ठे सोलह प्लस बाईस में एक गया इक्कीस, ये इसके साथ गुणा में है ऋण पाँच। अब आप देखेंगे इक्कीस पंचे, ये ऋण में आएगा उत्तर, धन गुणित ऋण बराबर ऋण। तो इसको प्लस माइनस को आप बढ़िया से ध्यान दे करके लिखिए, हड़बड़ी में कहीं प्लस माइनस का आप यदि गलत सोलह ऋण में आएगा इक्कीस पंचे आपका एक सौ पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच दूने दस। अब बच्चों यहाँ पर हम ये देखते हैं ग्यारह का ग्यारह, इन दोनों को ये प्लस में है ये माइनस में है तो बचेगा माइनस का, इसको घटाएंगे तो बचता है माइनस एट्टी नाइन। इनको फिर गुणा करेंगे तो आपका योगफल आएगा, यहाँ पर ये हो जाता है माइनस नौ सौ उन्यासी, नाइन सेंटी, नाइन सेवेंटी नाइन। तो बच्चों इस तरह से आप देख सकते हैं कि हम दो प्रश्नों को आपको हल करना बता चुका हूँ। अब जो है हम इस तरह के प्रश्न देखेंगे जो प्रश्न एग्जाम में अक्सर आते हैं।
और ये प्रश्न है आपका जो भिन्नात्मक हो, इसमें आपका विद्यार्थियों की एबिलिटी का, उसकी दक्षता का पता चलता है और एग्ज़ाम में इसी तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। रहने के लिए उसी तरीका वही है हल करने का, लेकिन इसमें इन तरह के प्रश्नों को देख करके बच्चे अक्सर पहले ही हल करने से पहले ही हार मान जाते हैं। तो आपको अपने पर भरोसा होना चाहिए और सूत्र पर आप मान को रखना शुरू कीजिए, प्लस माइनस का ध्यान दीजिए। और इन सब के लिए ज़रूरी है कि आपका गलती ना हो तो आपको अभ्यास करना अति आवश्यक है। तो यहाँ पर ए बराबर हम देखते हैं, हल यहाँ पर लिख देते हैं। प्रश्न है आपका एक बटे पंद्रह, एक बटे बारह, एक बटे दस का ग्यारह पदों तक आपको योग ज्ञात करना है। तो हल प्रथम पद ए, ए बराबर वही है एक बटे पंद्रह, डी बराबर सर्वांतर द्वितीय पद ऋण प्रथम पद, आपका तरीका वही है, सर्वांतर डी बराबर एक बटे बारह ऋण एक बटे पंद्रह। अब बच्चों इसको आपको यहाँ से घटाओगे इन दोनों को। अब कैसे घटा पाओगे जब हर समान होंगे तो। अब हर समान नहीं करना चाहते तो आप तिर्यक गुणा कर दीजिए। इस मान लो एक दो स्टेप का है तो आपको इसमें टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, हर लस वगैरह निकालना नहीं पड़ेगा। पंद्रह एकम पंद्रह, इसका इसके साथ गुणा एक के साथ, इसका माइनस ये चिन्ह को फिर रखिए, बारह एकम बारह। अब हर का हर से गुणा, ये आप तीसरी चौथी से करते आ रहे हो, तो पंद्रह बारह आप देखेंगे इसका तो पंद्रह दूने तीस का शून्य और पंद्रह एकम पंद्रह और तीन अट्ठारह, एक सौ अस्सी, ये गुणा हो गया। ऊपर ऊपर को घटा देंगे। अब पंद्रह में बारह गया, तीन बचेगा, और नीचे का आया एक सौ अस्सी। अब इसको और कटेगा, काट दीजिए, तीन एकम तीन, तीन छक्के अट्ठारह, शून्य का शून्य, यानी एक बटे साठ। तो बच्चों यहाँ पर हमारा डी बराबर आया है एक बटे साठ। पदों की संख्या एन बराबर, इसको भी लिखिए ग्यारह, ग्यारह पदों तक आपको ज्ञात करना है। अतः सूत्र, सूत्र भी आपको लिखना जरूरी है, डायरेक्ट नहीं हल कर सकते। एस एन बराबर N upon two, two A plus N minus one D कोष्टक बंद। एन का मान ग्यारह बटे दो, सूत्र का दो, दो ही रहेगा। ए का मान यहाँ पर से देखिए एक बटे पंद्रह प्लस एन का मान ग्यारह ऋण एक, डायरेक्ट रख रहा हूँ, यानी दस गुणित आपका डी का मान है एक बटे साठ। यहाँ पर आप ध्यान देंगे दस ग्यारह में एक घटा करके दस डायरेक्ट किया हूँ। और चूँकि आप दो तीन क्वेश्चन आप हल करना सीख चुके हो तो इतने में आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब बच्चों ये ऊपर ये क्या लिख सकते हो, दो को इस तरह के प्रश्न में दो गुणा में रहे तो दो बटे एक कर दीजिए तो ऊपर का ऊपर गुणा होगा, नीचे का नीचे गुणा होगा। अब इसको हम हल करते हैं, ग्यारह बटे दो बाहर में है, ये ऐसे ही रहेगा, दो एकम दो बटे पंद्रह, दो बटे पंद्रह, और ये भी इसी तरह से कर लीजिए जिनको परेशानी होता है, ये ऊपर का ऊपर नीचे के नीचे प्लस दस बटे साठ, दस से कम दस, और यहाँ पर ये हो गया एक बटे छः। इसको काट दीजिए, जो कटता है उसको काट दीजिए। अब बच्चों यहाँ पर हम देखते हैं ग्यारह बटे दो और बचा दो बटे पंद्रह धन एक बटे छः। तो बच्चों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ फिर भी आपको जो है फिर लसा लेना पड़ेगा।
और या तो तिर्यक गुणा करना पड़ेगा। तो चलिए हम तिर्यक गुणा कर देते हैं, जिसको लसा निकालना आता है आप लसा निकाल करके भी हर को समान कर लीजिए और उसके बाद फिर हल कीजिए। तो छः दूने बारह प्लस पंद्रह एकम पंद्रह और हर का हर से गुणा पंद्रह छक्के नब्बे। तो बच्चों ये इसका हल हो गया अंदर का। अब बारह और पंद्रह को जोड़े तो पाँच दो सात और ये सत्ताईस बटे नब्बे, ये होगा ग्यारह बटे दो गुणित सत्ताईस बटे नब्बे। अब ये कटेगा, चलिए इसको काट देते हैं तीन से, हाँ नौ से नौ तिया और नौ दहाम, यानी हमारा ये हो जाता है ग्यारह बटे दो गुणित तीन बटे दस। और इसलिए बच्चों ये होगा ऊपर ऊपर गुणा होगा ग्यारह तिया तैंतीस और दस दूने बीस, ग्यारह तिया तैंतीस बटे बीस। तो आप देख सकते हैं कि ये भी उसी तरह से जो एक सामान्य अंक को हम हल करते हैं उसी तरह से इसको भी हल कर सकते हैं। आपको केवल लस वगैरह निकालना होता है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये आ जाएगा। अब इसके बाद जो और अति इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको हल करना सिखाऊंगा, तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि मेरा चैनल भी आगे बढ़ सके। Thanks.